ईदुज्जुहा यानी बकरीद पर भले ही कोरोना का साया रहा हो, पर उज्जैन के मुस्लिम समाज के लोगों ने बकरीद को खास बनाने की कोशिश की है। बुधवार को यहाँ ईदुज्जुहा पर सबसे ज्यादा वजनी बकरे की कुर्बानी दी गई। दरअसल उज्जैन में मुस्लिम समाज ने ईदुज्जुहा को खास बनाने के लिए पहले से ही तैयारियाँ शुरू कर दी थी और पंजाब, गुजरात और राजस्थान से विशेष नस्ल के बकरे कुर्बानी के लिए लाए थे। बुधवार को इन्हीं में से एक 225 किलो वजन का बकरा कुर्बान किया गया, जो शहर में अब तक का सबसे वजनी बकरा रहा। यूँ तो ये सभी बकरे कीमती है, पर 225 किलो के इस बकरे की कीमत चार लाख पचास हजार रुपए है। खास बात यह है कि मुस्लिम समाज जन 21 बकरों को कुर्बान कर गरीबों में बांटेगा। बकरों को दूध, जलेबी, इमरती, काजू, बादाम और ड्राई फ्रूट के साथ साथ हरे पेड़ की पत्ती, चना व अन्य सामग्री खिलाकर तैयार किया गया है। राशिद कुरैशी के मुताबिक गुजरी और दुम्बा बकरे की कुर्बानी का विशेष महत्व होता है, इसलिए अलग-अलग राज्यों से बकरे की नस्ल को लाकर तैयार किया गया है। Bureau report, city channel, Ujjain.
इक्कीस बकरे हैं, यानी अलग अलग प्रजाति के हमने पाले हैं। सब अलग अलग जगह से लेके आके और पाले हमने। कल ईद का दिन है, ईद के अफसोस में हम इनको कुर्बान करेंगे और कुर्बान करने के बाद अल्लाह राह में हम इनको सब गरीबों में बांटेंगे। गरीबों में बांटेंगे हम सब। हमारे भाई गोलू भाई हैं, जो कुछ पंजाब से लिए हमने, कोई गुजरी से लिए हैं, कोई गुजरात से लाए हैं, कोई कोटा से लाए हैं। चार सिंह का मेंढा भी जो पहाड़ी मेंढा बोलते हैं उसको, बिलायती मेंढे। इसमें सबसे हाई लेस्ट 230 225 किलो का बकरा है। करीब दो साल से हम बकरा पाल रहे हैं, साल दो साल से। काटने के पहले हम लोग, कुर्बान करने के पहले हम लोग बकरे खरीदते हैं पालने के लिए, उसके बाद कुर्बान करते हैं।
किस तरह से पालते हैं इनको, क्या क्या करते हैं?
हम चने खिलाते हैं इनको, दूध पिलाते हैं, बड़ की पत्ती खिलाते हैं, बिल्कुल औलाद जैसा पाल के इसको बच्चों जैसा और कुर्बान करते हैं।